चलिए आज हम लोग जैसे जीएसके का हम लोगों ने कंप्लीट किया, आज फिर हम लोग कंप्लीट करेंगे MEK का, ठीक है। तो MEK में ए टू जेड हम लोग जानेंगे, क्योंकि बहुत लड़कों का कमेंट था कि भाई जैसे जीएसके आप लोगों ने पढ़ा दिया उसी तरह MEK पढ़ा दो। तो MEK में भी बहुत सारा चैप्टर है। सबसे पहले हम लोग जानेंगे engine room machineries and duty के बारे में, उसके बाद इंस्ट्रूमेंट इन इंजन रूम में कौन कौन सा यूज होता है, और मशीनरीज मेंटेनेंस वर्क्स और ऑक्सिलरी मशीन, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं, ठीक है। और अच्छा से आप लोग पढ़िएगा, जो समझ में नहीं आएगा कमेंट आप बिल्कुल कीजिएगा। और जो लड़के इंट्रेंस एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं Gp Rating और सीसीएमसी का, उनके लिए भी एक गुड न्यूज है। दूसरा चैनल है जिसका नाम है Ansari Gs Academy, ठीक है। तो आप लोग जाकर उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पर भी आपका इंट्रेंस एग्ज़ाम का प्रिपरेशन चालू कर दिया गया, ठीक है। नंबर वन क्वेश्चन है, what maintenance task should be carried out on a diesel generator engine. यानी कहने का मतलब है कि जनरेटर में कौन सा आप मेंटेनेंस काम करेंगे। Number B, cylinder head with be inlet and exhaust valve overhauling and inspection. यानी सिलेंडर हेड भी आप चेक करेंगे, उसके बाद इनलेट और आउटलेट, आउटलेट को एग्जॉस्ट वाल्व भी बोलते हैं, और ओवरऑल उसका चेक करेंगे और उसमें इंस्पेक्शन भी करेंगे, ठीक है। नंबर दो, the function of valve is है, बोल रहा है कि जो वाल्व होता है, कोई भी जो वाल्व होता है, वाल्व का काम क्या होता है, वाल्व क्यों लगाया जाता है। तो देखिए जो वाल्व होता है ना, वो गैस को और लिक्विड को आने जाने से कंट्रोल करता है। कब गैस को आगे भेजना है या पीछे भेजना है, वो उसको कंट्रोल करने का काम करता है। यानी समझिए एक नल की तरह, एक टूडी की तरह काम करता है। तो कंट्रोल फ्लो, फ्लो माने बहना, लिक्विड माने कोई भी तरल पदार्थ, और गैस या कोई भी गैस वाला पदार्थ, ठीक है। तो वाल्व का यही काम होता है। नंबर तीन, द यूनिट ऑफ प्रेशर। सभी आदमी जानते हैं, फिजिक्स में पढ़ते हैं, प्रेशर का यूनिट क्या होता है, केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर और बार, ठीक है। याद रखिएगा, ज़्यादा यही पूछता है, केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ऑप्शन में यही रहता है, बार बहुत कम रहता है, ठीक है, लेकिन आप याद रखिएगा, ठीक है। देखिए ये वाल्व है, ठीक है, ये वाल्व है, इधर से आ रहा है, अगर आप इसको वाल्व को बंद कर देंगे तो यहीं पर रुक जाएगा, इसको खोल देंगे तो फिर इधर से लिक्विड जाएगा। तो ये क्या करेगा, लिक्विड और गैस को आने जाने से रोकता है। It is control flow liquid और गैसेस। तो पूछ रहा है कि ये क्या है, किस टाइप का वाल्व है, तो देखिए ये गेट वाल्व है, ठीक है। अगर इधर से थोड़ा सा राउंड करके जाता है तो ग्लोब वाल्व होता है, ठीक है। आ जाते हैं दोस्तों नंबर पाँच पर, which of the following is a job of a engine room rating. बोल रहा है कि जो आदमी इंजन रूम में जाता है रेटिंग बनकर, उसका जॉब क्या होता है। तो वो ओवरऑल एयर कंप्रेसर करेगा, यानी एयर कंप्रेसर का आज जाते जाते मेंटेनेंस करना शुरू कर देगा, नहीं। Report the breeze out of a engine condition, वो ब्रिज में कॉल करके इंजन रूम का कंडीशन बताएगा नहीं। Start and stop main engine, <laughs> माने वो मेन इंजन को जाकर चालू करेगा और बंद करेगा नहीं। Assist the maintenance of work, जितना भी मेंटेनेंस का काम होता है उसमें वो क्या करेगा, तो असिस्ट करेगा यानी हेल्प करेगा, ठीक है। नंबर छः, steam from a boiler is use for, बोल रहा है कि जो बॉयलर में स्टीम बनता है, देखिए दोस्तों ध्यान से समझिएगा स्टीम का मतलब क्या होता है। स्टीम का मतलब होता है भाप, ठीक है। जब हम लोग खाना बनाते हैं, अभी तो हम ही खाना बनाते हैं, तो खाना बनाते हैं तो खाना बनाने में ढक्कन जब निकालते हैं तो उसमें से भाप जो निकलता है ना, वाष्प, भाप वाष्प, उसको स्टीम बोलते हैं। तो वो बॉयलर में उसका यूज़ क्या होता है, तो फ्यूल ऑयल हीटर, जितना भी ऑयल होता है ना, ऑयल को हीट करने में इसका यूज होता है, ठीक है। नंबर सेवन, ड्यूरिंग ऑपरेशन, कोई काम करते समय the inner part of centrifugal pump is rotated, ठीक है। जब सेंट्रीफ्यूगल पंप चलता है तो उसका इनर जो भाग होता है वो क्या होता है, तो रोटेट करते रहता है, यानी चारों तरफ घूमते रहता है, ठीक है। नंबर आठ, the function of compressor is to, बोल रहा है कि कंप्रेसर जो है, कंप्रेसर का क्या काम होता है। कंप्रेसर बाबू एक मशीन होता है, ठीक है। तो वही बोल रहा है कि कंप्रेसर का क्या काम होता है। तो देखो बाबू, प्रेशराइज एयर और गैसेस, ये गैस और एयर का जैसे पंप क्या होता है, पंप लिक्विड को प्रेशराइज करके भेजता है, उसी तरह जो कंप्रेसर होता है वो क्या करता है, तो जो एयर और गैस होता है ना उसको बहुत प्रेशर से भेजता है, ठीक है। Number nine, the function of filter, देखो फिल्टर, फिल्टर का मतलब क्या होता है, फिल्टर करना यानी छानना। तो बोल रहा है कि इसका मेन काम क्या होगा, तो remove the solid impurity from the fuel. Fuel में जो सॉलिड पार्टिकल्स होंगे यानी जो सॉलिड गंदगी होगी उसको क्या करेगा, तो उसको क्या करेगा, रिमूव करेगा, ठीक है। नंबर दस, the instruments needed provided for measuring the gear box oil level. बोल रहा है कि जो गियर बॉक्स होता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ये जरूर पूछेगा पूछेगा। जो गियर बॉक्स होता है, कोई भी गियर बॉक्स, उसमें देखना है इस तरह एक शीशे का ग्लास लगा दिया जाता है और वहाँ पर इस तरह इंडिकेटर होता है और जो भी लिक्विड इसमें होगा ना वो इसमें शो करता है यानी दिखाई देता है। तो वो इस गेज का क्या नाम है, तो इस गेज को बोलते हैं साइड ग्लासेस, ठीक है। नंबर ग्यारह, the function of purifier is, देखो प्यूरीफायर का मतलब क्या होता है, प्यूरीफायर का मतलब होता है शुद्ध को, अशुद्ध को शुद्ध करना, यानी जो चीज़ गंदा है गंदा को शुद्ध कर देना। तो रिमूव द सॉलिड इम्प्यूरिटी, यानी सॉलिड इम्प्यूरिटी को क्या कर देना, रिमूव कर देना। Number one two, most common use of a globe bulb, बोल रहा है कि ग्लोब बल्ब सबसे ज़्यादा कहाँ यूज होता है, तो स्टीम लाइन में, जो भाप वाला लाइन होता है वहाँ पर ग्लोब बल्ब सबसे ज़्यादा यूज होता है। फिर से दोस्तों मैं बता देता हूँ कि अगर आप एंट्रेंस एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हो तो मेरा जो दूसरा चैनल है उसका नाम है Ansari Gs Academy, ठीक है। तो उस चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर लो, वहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम का प्रिपरेशन आप लोगों का चालू है, ठीक है। Number one three, on board ship bilge pump is the type of. बोल रहा है कि जो जहाज पर जो बिल्ज पंप होता है वो किस टाइप का होता है, तो वो रेसिप्रोकेटिंग टाइप का पंप होता है, ठीक है। नंबर चौदह, which of the following is a not part of a an air compressor. बोल रहा है कि इसमें एयर कंप्रेसर का कौन पार्ट नहीं है। तो जब आप एयर कंप्रेसर पढ़ोगे ना तो उसमें आपको दिखाया जाएगा कि ये एयर कंप्रेसर का पार्ट नहीं है। तो जो इंजेक्टर होता है वो एयर कंप्रेसर का पार्ट नहीं होता है। नंबर पंद्रह, what maintenance task should be carried out on air compressor. Air compressor में आप कौन सा काम करोगे, तो fire and second stage valve overhauling and inspection का हम लोग काम करेंगे, ठीक है। नंबर सोलह, which of the following is the bottom most part of a engine. याद रखना ना, ठीक है, सबसे नीचे क्या होता है, कनेक्टिंग रड होता है, ठीक है। देखो फंक्शन ऑफ पंप, पंप को मैंने अपने बताया आपके घर में पंप यानी मोटर क्यों लगाया जाता है, ताकि वो प्रेशर से पानी को क्या करे, टंकी में ऊपर पहुंचाए। तो मेन इसका काम यही होता है, प्रेशराइज फ्लूइड। फ्लूइड माने होता है कोई भी लिक्विड, कोई भी तरल पदार्थ, ठीक है, उसको प्रेशराइज करना है। नंबर अठारह, Solenoid is an actuator of the electric operator valve. देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सोलेनाइडो जो क्या होता है वो इलेक्ट्रिक ऑपरेटर क्या होता है, तो एक वाल्व होता है, ठीक है, जो इलेक्ट्रिक से चलता है। Number one nine, pump most commonly use for the L O system. देखो एल ओ का मतलब होता है लूब ऑयल, ठीक है। System for generator engineer is dash type, तो गियर टाइप। वो किस टाइप का होता है, तो गियर टाइप का होता है, ठीक है। अब आ जाते हैं नंबर टू जीरो पर, what is the common name for item use for preventing leakage from between the pipe and flange joint. अगर मान लो कि लीकेज जो हुआ है पाइप और ज्वाइंट, पाइप और फ्लेंज के बीच, तो उसमें तुम क्या यूज़ करोगे, तो ज्वाइंट लगा दोगे काट कर, तो वो लीकेज बंद हो जाएगा। Impeller of centrifugal pump is fitted in a shaft. देखो इस तरह जो शाफ्ट होता है, शाफ्ट में इस तरह इस तरह इस तरह इस तरह घिरनी की तरह फिट किया जाता है और ये नाचता है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं शाफ्ट। देखो मैंने बताया था ना कि अगर इस तरह थोड़ा सा टेढ़ा हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, तो ग्लो बल्ब हो जाएगा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट पूछता है, glow bulb, gate bulb, butterfly bulb, ये सब पूछता है, ठीक है, फोटो दिखाकर। Number two three, what maintenance task should be carried on a valve. बोल रहा है वाल्व में आप कौन सा मेंटेनेंस करोगे, तो इंस्पेक्शन करेंगे, ग्राइंडिंग करेंगे, ग्राइंडिंग माने वो रुखड़ा होगा तो उसको चिकनाहट करेंगे, एंड ग्लैंड पैकिंग रिन्यू, और उसका जो ग्लैंड पैकिंग होता है उसको क्या करेंगे, तो चेंज कर देंगे।
Two four, which of the following is a not a heat exchanger. Heat exchanger का मतलब क्या होता है कि जो ठंडा को गर्म करे और गर्म को ठंडा करे, तो ये फ्यूल इंजेक्टर उसका भाग नहीं है। Number two five, most common use of spring loaded valve. देखो स्प्रिंग लोडेड वाल्व को सेफ्टी वाल्व भी कहा जाता है क्योंकि ये ऑटोमेटिक काम करता है। तो प्रेशराइज रिलीज, ये रिलीज समझो कि हम लोग का जो प्रेशर कुकर बंद करते हैं ना, तो प्रेशर कुकर में क्या होता है, प्रेशर कुकर में सीटी होता है ना, तो जब ज़्यादा प्रेशर होगा तो वो ऑटोमेटिक उड़ जाता है। तो उसी तरह जो स्प्रिंग लोडेड वाल्व होता है जिसको सेफ्टी वाल्व बोलते हैं, ज़्यादा प्रेशर होगा तो ऑटोमेटिक रिलीज हो जाएगा उसमें से प्रेशर। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Number two six, sewage treatment plant. देखो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट का मतलब होता है गंदगी। जहाज में का जितना भी गंदगी होता है ना वो सब सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में जाता है। और जैसे हम लोग पेशाब करते हैं, पैखाना करते हैं, तो वो सब जितना होता है ना वो सब सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में जाता है और वहीं से उसका सेपरेट किया जाता है कि टट्टी किधर जाएगा, पानी किधर जाएगा, और ट्रीटमेंट करके उसको क्या किया जाता है तो बाहर निकाल दिया जाता है। तो ये देखो बोला है ह्यूमन वेस्ट, यानी हम लोग जो करते हैं वही ह्यूमन वेस्ट है। ये क्या है बाबू, तो ये रबर गैस किट है, ठीक है, याद रखना ये गैस किट है, ठीक है, रबर गैस किट पाइप के बीच लगाया जाता है। Number two eight, which of the following is use for fixing a moving part to a shaft. बोल रहा है कि कोई भी मूविंग पार्ट है और शाफ्ट है तो उसमें क्या फिक्स करेंगे, तो उसमें बाबू की एंड लॉक नॉट का यूज़ करते हैं, ठीक है, की भी यूज़ करेंगे और लॉक नॉट भी उसके साथ हम लोग क्या कर देंगे तो यूज़ कर देंगे। Domestic fridge is related to the storing vegetable. जो बोल रहा है कि हम लोग जो डोमेस्टिक फ्रिज है, जो हम लोग के घरों में जो फ्रिज आता है वो किस लिए उपयोग होता है, तो स्टेयरिंग के लिए तो नहीं होगा, स्टेयरिंग फॉर मेयर इंजन के लिए भी फ्रिज का यूज नहीं होता है, ह्यूमन वेस्ट के लिए भी नहीं होगा, तो क्या करेंगे उसमें, तो स्टोरेज वेजिटेबल, वेजिटेबल को ही तो हम लोग उसमें रखते हैं ना। Number three zero, centrifugal pump is the part of dash system, तो बैलास्ट सिस्टम, ठीक है। सेंट्रीफ्यूगल पंप किस सिस्टम पर काम करता है, बैलास्ट। बैलास्ट माने समझते क्या होता है, बैलास्ट का मतलब होता है ना, जैसे मान लीजिए कि जहाज़ में सामान लदा हुआ है तो जहाज़ पानी में धंसी हुई है, उसका प्रोपेलर भी पानी के अंदर है, तो पानी के अंदर और प्रोपेलर पानी को काटेगा तभी ना जहाज़ आगे जाएगी। अगर मान लो कि अगर जहाज़ पानी के जहाज़ में से सामान निकाल दिए गए तो फिर जहाज़ पानी के ऊपर उड़ जाएगी, तो प्रोपेलर भी पानी के ऊपर क्या हो जाएगा, उड़ जाएगा। तो फिर ये पानी के ऊपर उड़ जाएगा तो पानी में हवा में ही नाचेगा, तो जहाज़ आगे कैसे बढ़ेगी। तो इसमें नीचे एक टैंकी होती है जिसको बोलते हैं बैलास्ट टैंक। तो बैलास्ट टैंक में सेंट्रीफ्यूगल पंप से पूरा पानी भर दिया जाता है जब, तो जहाज़ का वजन ज़्यादा हो जाता है और जहाज़ फिर पानी में धंस जाती है और प्रोपेलर भी पानी में यानी पंखा भी धंस जाता है, फिर आराम से चलती है। तो वो कौन से सिस्टम पर काम करता है, तो बैलास्ट सिस्टम पर काम करता है, ठीक है दोस्तों। समझ में नहीं आएगा तो आप कमेंट कर दीजिएगा। Three one, Cam operated is an actuator of the exhaust valve, exhaust valve भी कैम ऑपरेटर पर काम करता है, ठीक है। Number three two, which instrument is use for measuring the diameter of circular rod. आप ही ध्यान से समझो कि ये रॉड हुआ, ठीक है, रॉड का बोल रहा है कि इधर से लेकर इधर तक डायमीटर मापना है, तो कैसे मापेंगे, तो माइक्रोमीटर लगाकर माप लेंगे। माइक्रोमीटर तो सबने देखा होगा अपने इंस्टीट्यूट में। ये बताना है बाबू क्या है, देखो ये बताना है क्या है, ये प्रेशर गेज है कि वैक्यूम गेज है, तो याद रख लेना ये वैक्यूम गेज है, ठीक है। अगर यही कांटा इधर से शुरू होता है ना, ये देखो, अगर ये देखो अगर एंटी क्लोक में जाएगा ना तो एंटी क्लोक में जाता है तो वैक्यूम गेज होता है। याद रख लेना, अगर कांटा इधर से जाए एंटी क्लोक तो वो समझना वैक्यूम गेज है, अगर ये कांटा इधर से आए तो समझना क्लोक वाइज में आए तो वो समझना प्रेशर गेज है। बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो ये उल्टा जा रहा है, ये इधर से इधर जाएगा, ठीक है, जीरो से देखो इधर उल्टा जा रहा है ना, और घड़ी में इधर से ना जाता है, तो अगर उल्टा जाएगा तो समझो ये वैक्यूम गेज है, अगर ये सीधा जाएगा तो समझो कि प्रेशर गेज है, ठीक है। The unit of current, current का यूनिट क्या होता है, एम्पियर होता है, विद्युत धारा का एम्पियर सबको पता है। ये क्या है तो बताना, ये ऑक्सिलरी इंजन है, यानी ये जनरेटर है, सबको पता है कि ये जनरेटर है। अब आ जाते हैं थर्टी सिक्स पर, the function of pump. Already मैंने बनाया था कि पंप का क्या यूज होता है। पंप यानी मोटर, हम लोग घर में जो अपना पानी भरने के लिए पंप यूज करते हैं ना, तो प्रेशराइज फ्लूइड, फ्लूइड को प्रेशर के द्वारा आगे भेजता है। Three seven, the function of pump is, फिर वही क्वेश्चन पूछ दिया है, the pressurise fluid. Thirty eight, which of the following is a not within the engine room. बोल रहा है कि इंजन रूम में क्या नहीं होगा, तो जनरेटर इंजन रूम में होता है, बॉयलर इंजन रूम में होता है, एयर कंप्रेसर भी इंजन रूम में होता है, लेकिन मोरिंग विंच डेक मर डेक पर होता है, जहां पर रस्सी बांध कर रखते हैं, ठीक है। Three nine, which of the following is the top most part of a diesel engine, तो सिलेंडर हेड होता है, ठीक है। और बॉटम पार्ट पूछेगा तो मैंने आपको बताया, ठीक है। Four zero, what maintenance task should be carried out the filter. Filter अगर आपको एक दे दिया गया, बोलेगा कि इसको लो, इसको मेंटेनेंस करो, तो आप फिल्टर में क्या करेंगे maintenance. Basket cleaning wire means inspection, उसका बास्केट क्लीनिंग करेंगे और जो जाली होगा उसका भी इंस्पेक्शन करेंगे, ठीक है। Quick closing valve are fitted in the fuel tank. कोई भी फ्यूल टैंक होता है ना तो उसमें क्विक क्लोजिंग वाल्व होता है, वो ऑटोमेटिक ही क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। स्नैप रिंग, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये लिख के रख लो, हंड्रेड टू हंड्रेड में बोल रहा हूँ कि ये क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा, इस तरह दिखा कर पूछेगा ये क्या है, तो स्नैप रिंग है, ठीक है।
ये देखो, ये पूछ रहा है कि इस पिक्चर में क्या कर रहा है, तो देखो ये की है और की को इस शाफ्ट में क्या कर रहा है, ठोक रहा है, यानी अंदर भेज रहा है, तो pushing the shaft of key, ठीक है। Four four, a gear pump is the most use for the oil. याद रख लेना जो गियर पंप होता है वो किस में यूज होता है, तो ऑयल में। Unit of electric current ampere, already मैंने आपको बताया है कि एम्पियर होगा, ठीक है। Four six, sounding tape is use for checking the water level in a tank. Sounding जो टेप होता है, साउंडिंग टेप, वो किस लिए यूज होता है बाबू, तो जो साउंडिंग टेप होता है ना उसको वाटर टैंक में उसको भेजते हैं और उसी से हम लोग को पता चल जाता है कि उसमें वाटर कितना है, ठीक है। Four seven, the function of heat exchanger is cooling और हीटिंग। मैंने आपको बताया ना हीट एक्सचेंजर का मतलब क्या होता है, या तो उसको ठंडा करेगा या तो उसे गर्म करेगा। अब आ जाते हैं 48 पर, एक cooler is the type of heat exchanger. सबको पता है जो कूलर होगा वो क्या करेगा, हीट एक्सचेंज करेगा, गर्म को ठंडा बना देगा। Five nine, on board ship a fire pump is the type of centrifugal pump. जितने भी पंप होते हैं वो सेंट्रीफ्यूगल पंप होते हैं, ठीक है। Main sea water pump is the type of centrifugal pump, मैंने आपको ऑलरेडी बताया, ठीक है। The instrument needed profile for the measuring the temperature lubricating oil. बोल रहा है कि टेम्परेचर मापने के लिए किसका यूज होता है, तो थर्मोमीटर का यूज होता है, लेकिन हाई टेम्परेचर बोलेगा तो पायरोमीटर का यूज होता है, ठीक है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। Fifty two, which of the following is use for check water level in the boiler, gauge glasses और साइड ग्लासेस, ठीक है। Fifty three, hand wheel is an equator of the gate valve और ग्लो बल्ब। देखो जो मैंने आपको बल्ब दिखाया था ना, तो बल्ब के ऊपर देखना इस तरह इस तरह इस तरह इस तरह था ऊपर, ठीक है, तो उसको हैंड व्हील बोलते हैं। इसी को ना नचाते हैं तो इधर खुलता है या बंद होता है, तो उसको कहाँ होता है, तो गेट बल्ब में होगा या ग्लो बल्ब में होगा, ठीक है। Five four, the exhaust gas economiser on a ship is the part of steam generation system का ये पार्ट होता है। Five five, what maintenance task should be carried on the oil fired boiler. बोल रहा है कि बॉयलर में आप कौन सा मेंटेनेंस करेंगे, तो फर्नेस को भी देखेंगे, उसमें जो ट्यूब्स है उसको क्लीन करेंगे और ओवरऑल क्या करेंगे, इंस्पेक्शन करेंगे। Five six, fresh water generator on the ship is produce. बोल रहा है फ्रेश वाटर जनरेटर का मतलब क्या होगा कि फ्रेश वाटर है वो क्या करेगा, समुंदर का पानी को लेगा और उसको क्या करेगा, फ्रेश वाटर में बदल देगा। तो लिख रहा है fresh water from sea water, fresh water बनाएगा किससे, तो सी वाटर से। याद रख लेना इसमें उल्टा भी पूछता है, sea water from fresh water, ये गलत हो जाएगा, याद रख लेना बाबू। अब तुम समझोगे sea water from fresh water, ये गलत हो गया, इसका हिंदी हो जाएगा कि सी वाटर बनाएगा फ्रेश वाटर से, और इसका हिंदी होगा fresh water from sea water, sea water बनाएगा, सी वाटर से फ्रेश वाटर बनाएगा, ठीक है। तो ये याद रख लेना, ठीक है। ये देखो ये क्या बोल रहा है, ये स्विंग चेक वाल्व है, ये ट्रू है, सही है, ये स्विंग चेक वाल्व है, याद रख लेना। ये क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, इसलिए मैं तुमको दिखाता हूँ बाबू जूम करके, ये स्विंग चेक वाल्व है।
Five eight, purifier is related of oil, oil जो हो, ऑयल को ही ना प्यूरिफाई करता है, ठीक है। Five nine, type of pump use for the sea water cooling on the board, centrifugal pump मैंने बोला था। Six zero, which of the following is use for maintenance the tightness of a unit, तो स्प्रिंग वाशर। मान लो कि अगर कोई चीज़ आपसे टाइट नहीं हो रहा है, ढीला ढकर हो जा रहा है, तो उसमें स्प्रिंग लगाकर या वाशर लगाकर उसको क्या कर देंगे, टाइट कर देंगे। ये देखो ये क्या है, टोरेक लॉक नट है, प्रीवॉलिंग टोरेक लॉक नट, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन इस तरह पूछता है। तो चलो दोस्तों आज हम लोग यहीं तक रहने देते हैं। और दोस्तों आप लोग से मैंने बोला है कि अगर आप इंट्रेंस एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हो तो दूसरा चैनल का नाम है Ansari Gs Academy, उसको जाकर आप लोग सब्सक्राइब कर लो। अगर नोट्स वगैरह भी परचेस करना है तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर है, वहाँ पर कॉन्टैक्ट करो, नोट्स परचेस करा दूंगा, ठीक है। All the best.